नमस्कार, स्वागत है आप सबका दिन भर की तमाम बड़ी और अहम खबरों के साथ मैं हूँ कवीन सचान। शुरुआत हेडलाइन से। मनोहर लाल खट्टर होंगे हरियाणा के नए मुख्यमंत्री। 26 अक्टूबर को पंचकुला में शपथ ग्रहण समारोह। महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री के नाम पर बीजेपी करेगी दिवाली के बाद फैसला। राजनाथ सिंह का मुंबई दौरा टला, शिवसेना ने लगाया एनसीपी पर मौका परस्ती का आरोप। बीजेपी के संगठन में बड़ा बदलाव, बदले गए कई राज्यों के प्रभारी जेपी नड्डा को महाराष्ट्र और ओम माथुर को यूपी का चार्ज। दिवाली के दिन श्रीनगर में बाढ़ पीड़ितों के बीच रहेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, राहत और पुनर्वास कार्यों का लेंगे जायजा। वेस्टइंडीज के साथ सभी द्विपक्षीय सीरीज निलंबित, श्रीलंका के साथ पहले तीन वनडे के लिए विराट कोहली बने कप्तान। और आइए देखते हैं आज की हमारी पहली खबर। बीजेपी नेता मनोहर लाल खट्टर हरियाणा के नए मुख्यमंत्री होंगे। राजधानी चंडीगढ़ में आज बीजेपी विधायक दल की बैठक में उनके नाम पर मुहर लगी। नई सरकार का शपथ ग्रहण समारोह 26 अक्टूबर को पंचकुला के चौधरी देवीलाल स्टेडियम में होगा।
हरियाणा बीजेपी विधायक दल के नेता मनोहर लाल खट्टर ने राज्यपाल कप्तान सिंह सोलंकी से मुलाकात कर प्रदेश में नई सरकार बनाने का दावा पेश किया। चंडीगढ़ में मंगलवार को हुई इस मुलाकात में उनके साथ केंद्रीय पर्यवेक्षक वेंकैया नायडू और दिनेश शर्मा के अलावा हरियाणा में बीजेपी के चुनाव प्रभारी कैलाश विजयवर्गीय समेत कई नेता राजभवन गए।
विधायक दल की बैठक हुई, सर्वसम्मति से विधायक दल ने मेरे ऊपर भरोसा किया और मुझे विधायक दल का नेता चुना है। इसके बाद शपथ ग्रहण कार्यक्रम निश्चित हो गया है। 26 तारीख को 11 बजे चौधरी ताऊलाल देवी चौधरी देवीलाल स्टेडियम में पंचकुला में ये शपथ ग्रहण कार्यक्रम होगा और निश्चित रूप से हम हरियाणा को एक अच्छी, एक सुशासन देने वाली सरकार देंगे।
इससे पहले चंडीगढ़ में बीजेपी विधायक दल की बैठक हुई, जिसकी अध्यक्षता हरियाणा बीजेपी के अध्यक्ष रामविलास शर्मा ने की। उन्होंने मनोहर लाल खट्टर के नाम का प्रस्ताव रखा, जिसका पार्टी के सभी विधायकों ने समर्थन किया।
मनोहर लाल खट्टर जी और प्रदेश अध्यक्ष रामविलास शर्मा जी, हम सब लोग जाके राज्यपाल महोदय से मिले और उनको जो प्रस्ताव हमने वहां पारित किया, सर्वसम्मति से जो चुना नेता, हमने अवगत कराया और वो पत्र भी राज्यपाल महोदय को दिया है।
रोहतक में जन्मे 60 साल के मनोहर लाल खट्टर आरएसएस के सक्रिय कार्यकर्ता रहे हैं। उन्होंने करीब 40 साल बतौर संघ प्रचारक काम किया। इस साल लोकसभा चुनाव में मनोहर लाल खट्टर हरियाणा में पार्टी के प्रचार प्रभारी भी रहे। उन्होंने अपना पहला विधानसभा चुनाव इस बार करनाल से लड़ा और तिरसठ वोटों से जीत हासिल की। खट्टर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह का करीबी माना जाता है। 2009 में बीजेपी को हरियाणा विधानसभा चुनाव में महज चार सीटें मिली थी। पहली बार पार्टी ने सूबे की सभी 90 सीटों पर चुनाव लड़ा, जिसमें उसे सैंतालीस सीटों पर जीत मिली। हरियाणा के दसवें मुख्यमंत्री बनने जा रहे मनोहर लाल खट्टर सूबे के दूसरे गैर जाट मुख्यमंत्री होंगे। Bureau report, Rajya Sabha TV.
और इस मसले पर और बातचीत करेंगे हमारे साथ खास मैंने स्मिता गुप्ता हैं, एसोसिएट एडिटर हैं द हिंदू से। स्मिता, स्वागत है आपका। सबसे पहले स्मिता, तो कई नामों की चर्चा हो रही थी, कैप्टन अभिमन्यु से लेकर स्थानीय स्तर के और केंद्र के भी कुछ मंत्रियों के नाम शामिल थे। खट्टर अचानक मैं कहूँ आए और छा गए, क्यों? क्या बड़ी वजह आपको दिख रही है?
देखिए, पहली बात तो था कि इस बार कोई गैर जाट बन बनने ये तय था, क्योंकि आप देखेंगे हरियाणा में 1996 से आज तक तीन जो मुख्यमंत्री हुए हैं, बंसीलाल, ओम प्रकाश चौटाला और भूपेंद्र सिंह हुड्डा, तीनों जाट थे।
ये तय था बीजेपी में।
और दूसरी बात है कि इस बार जो भाजपा की जो जीत हुई है हरियाणा, वो एक जो नॉन जाट वोट का कंसोलिडेशन, ओबीसी, दलित और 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 जो भी दूसरी जातियों का, तो ये तो तय था कि कैप्टन अभिमन्यु या चौधरी बीरेंद्र सिंह ये तो नहीं होने वाले हैं।
दूसरी जातियाँ जो हैं,
अब जो बाकी रहा है, ये जो मनोहर लाल खट्टर को चुना गया है, जैसे आपके रिपोर्टर भी कह रहे थे कि ये बहुत करीब माने जाते हैं नरेंद्र मोदी के। इन्होंने शायद बनारस के चुनाव, मोदी जी के बनारस के चुनाव में भी सक्रिय थे, गुजरात में भी उन्होंने मदद की है चुनाव के वक्त। इस बार उनको प्रचार प्रभारी भी बनाया गया और आरएसएस के पुराने आदमी आदमी थे।
पुराने आदमी हैं। हम्म।
तो हालांकि उन्होंने पहली बार इलेक्शन चुना में, में भाग लिया है, मगर उन्होंने तो तिरसठ हज़ार से जीत हासिल की है।
जी था।
तो एक ट्रस्टेड आदमी है और आरएसएस के आदमी हैं। तो मुझे लगता है
तो क्या ये माना जाए कि बीजेपी गैर जाट को मुख्यमंत्री बनाकर एक लंबी राजनीति की पारी शुरुआत कर रही है हरियाणा में?
हाँ, एक उन्होंने एक, क्या कहते हैं, सोशल इंजीनियरिंग जो का नया फॉर्मूला किया है।
एक नया फॉर्मूला मैं कहूँ हरियाणा में।
जैसे आपने महाराष्ट्र में भी उन्होंने यही किया है, ये ओबीसी वाला, ओबीसी दलित आ, वाला जो फॉर्मूला है, वहाँ जैसे मराठास डोमिनेंट हैं, मगर उनका एक गैर मराठा कंसोलिडेशन था महाराष्ट्र में। यहाँ भी जो डोमिनेंट कम्युनिटी जाट्स हैं, उन्होंने गैर जाट का एक उन्होंने एक सोशल इंजीनियरिंग किया है। और आपने देखा कि आ, हरियाणा के चुनाव में डेरा सच्चा सौदा से भी उन्होंने सपोर्ट ली है।
सपोर्ट लिया,
ऐसा नहीं है कि उन्होंने जाटों को बिल्कुल आ, किनारे पे कर दिया, क्योंकि आ, आपको याद होगा कि नरेंद्र मोदी जी जब चुनाव कैंपेन में थे, उन्होंने खाप पंचायतों से भी
बातचीत की।
आशीर्वाद मांगी थी, मगर जो एम्फेसिस था वो था नॉन जाट का।
हम्म। तो लेकिन नॉन जाट में अगर मैं कहूँ तो खट्टर पहली पसंद, और वो भी पहली बार विधायक बनने के बाद, आपको लगता नहीं कि जो अनुभव होना चाहिए एक मुख्यमंत्री के तौर पर, कई आज दिन भर कई जगहों पर चर्चाएँ होती है, राजनीतिक जो विश्लेषक वो ये भी कहते देखे कई जगहों पर कि अनुभव की कमी क्या नहीं खल सकती है हरियाणा जैसे राज्य में, या फिर माना जाए कि जिस तरह से करीब तीस साल से ज़्यादा का उनका राजनीतिक अनुभव है प्रचारक के तौर पर या फिर बीजेपी से जुड़े रहने का, वो अनुभव ज़्यादा कारगर होने जा रहा है मुख्यमंत्री के तौर पर।
एक चीज़ तो हमने देखा ही है कि जो आज हमारे प्रधानमंत्री हैं उनका एक माइक्रो मैनेजमेंट हर जगह पे, तो इनका जो आइडियोलॉजिकल जो बैकग्राउंड है मनोहर लाल खट्टर का और उनका जो संगठन में जो अनुभव है वो उन्होंने अहम माना है।
सिस्टम।
जो अब गवर्नेंस की बात है, मुझे लगता है हरियाणा तो दिल्ली से इतने पास है, वहाँ इनका कंसल्टेशन, हाँ कंसल्टेशन तो रह, रह, रहेगा।
आप ये कहना चाह रहे हैं कि दिल्ली से हरियाणा गवर्न हो सकता है। हम्म
और वैसे उनके पास उतना चॉइस भी नहीं था। भाजपा, आप देखेंगे कि पिछले चुनाव तक क्या आठ नौ परसेंट से आगे तो नहीं, तो उनका ऐसा कोई अनुभवी नेता हरियाणा में तो नहीं था।
हम्म
एक नाम तो चल रहा था वो सुषमा स्वराज का, मगर वो थोड़ा फारफेच्ड था, वो ही एक अनुभवी हो सकती थी।
हम्म
मगर हरियाणा में और कौन है वैसे? और कैप्टन अभिमन्यु भी वो जाट हैं, तो उनका तो नहीं बनना था। और चौधरी बीरेंद्र सिंह उसी वजह से, और तीसरा नाम जो था वो राव इंद्रजीत, हाँ।
रंजीत का।
मगर वो ऐसा नया आदमी को नहीं मनाने वाले थे, आपने देखा होगा।
तो क्या क्या ऐसा यानी कि बीजेपी या फिर मैं कहूँ कि टीम मोदी का एक फॉर्मूला है कि सबसे भरोसेमंद शख्स को ही कमान दी जा सकती है, भले ही अनुभव की कमी हो या फिर राजनीतिक शुरुआत अभी अभी हुई हो।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, उनका स्टैम्प है इस इस सिलेक्शन में। मैं कहूँगी कि नरेंद्र मोदी का अपना स्टैम्प है। और उन, उनका आप स्टाइल आपने देखा होगा कि वो जो बीजेपी के साथ लंबे समय तक है, आरएसएस के साथ लंबे समय तक है, उनको ही रखते हैं। जैसे केंद्र में भी आप उनके पास उतना टैलेंट नहीं है, दो अरुण जेटली के पास दो दो पोर्टफोलियोज हैं, मगर वो कोई टेक्नोक्रेट को नहीं बनाने वाले हैं।
मंत्रालय। हम्म हम्म
लोगों ने सोचा था कि शायद फाइनेंस मिनिस्टर किसी टेक्नोक्रेट को बनाएंगे, मगर उनका है कि जो पॉलिटिकल आदमी हो, जो उनका ट्रस्टेड आदमी हो, जो उनके आइडियोलॉजी के साथ चलने वाला हो, वही पैटर्न है।
हम्म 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 चलने वाला हो। लेकिन खट आपको क्या लग रहा है कि हरियाणा में जिस तरीके की राजनीति रही है या फिर बीजेपी के अंदर चुनाव से पहले कई चे, कुछ चेहरे दूसरी पार्टियों से शामिल हुए, वाकई वो तमाम खेमे गैर जाट ज़रूर हैं लेकिन जाट नेताओं का प्रभुत्व रहा है और बीजेपी के अंदर भी कई जाट नेता हैं वहाँ पर, कैसे सामंजस्य बैठेगा?
बिल्कुल बिल्कुल।
मैं कहूँ कि टीम मोदी या फिर मोदी जी के जो टीम है और उसका जो अपना आकलन रहा है उससे अलग विद्रोह या फिर मैं कहूँ कि विरोध के स्वर भी शायद ही सुनाई दें।
वो तो होगा। अब अब हमें देखना पड़ेगा कि ये जो उनके जो कैबिनेट कॉलीग्स होंगे मनोहर लाल खट्टर, उसमें शायद जाटों को जगह दिया जाएगा। और हमें देखना पड़ेगा कि ये जो खाप पंचायत है जो बहुत ही वहाँ पावरफुल है, उनके साथ किस तरीके का रिश्ता बनता है।
पावरफुल
तो आ, वो, वो ये तो एक चैलेंज तो है ही कि अब इस बार तो हो गया क्योंकि लोग उब चुके थे जाट जाटों से, मगर आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं कि जो डोमिनेंस रहता है जाट कम्युनिटी का वो फिर ऊपर है।
तो क्या इसमें तो ये माना जाए चैलेंज है?
तो ये एक चैलेंज है है कि किस तरीके से जाटों को वो खुश रखें।
दो चीज़ें मैं समझना चाहूँगा एक आखिरी सवाल के जरिए कि चैलेंज ये भी है कि डेवलपमेंट के जिस पैमाने पर हरियाणा खड़ा है उससे आगे ले जाने का, और दूसरा ये कि क्या इस नए फार्मूले यानी कि अठहत्तर फीसदी अलग और बाईस फीसदी जाट उससे अलग, इस फार्मूले के साथ लंबी पारी बीजेपी खेल पाएगी हरियाणा में?
अब वो देखना वो सब आगे की बात है, मगर जैसे जो नॉन जाट्स हैं, जो ना खुश थे, जो अब थोड़ा अपने को एक्सक्लूडेड मानते थे, आपने देखा होगा कल ही कांग्रेस के भीतर कुमारी सेलजा जो दलित नेता हैं, उन्होंने दोबारा हुडा को निशाना बनाया।
बिल्कुल बिल्कुल, चुनाव से पहले भी और उसके बाद भी।
हाँ हाँ, तो वो एक जो दलित खेमा है वहाँ, जैसे आपको याद होगा कि मिर्चपुर का जो कांड हुआ था जिसके बाद वो वो जाट दलित वाला, तो अब वो भी तो वोट्स, उनके भी वोट्स हैं, तो मुझे लगता है कि पहले उन लोगों को वो पहले उन उनका उनका ध्यान रखेंगे, मगर जो जाट हैं वो भी एक चैलेंज है और अब आगे वाले दिनों में हमें देखने में आएगा।
बिल्कुल बखूबी। मुख्यधारा में ध्यान रखेंगे। तो देखना आप करेंगे बड़ा चैलेंज है खट्टर साहब के सामने कि किस तरीके से हरियाणा के तमाम जो अलग अलग खेमे हैं उनको एकजुट रखना और विकास की उस रफ्तार के साथ आगे बढ़ाना जिसका वादा नरेंद्र मोदी ने वहां की जनता से किया था। इस पर बहुत बहुत शुक्रिया इस पूरे मसले पर आपसे बातचीत करने के लिए।
नमस्कार।
और ये थी हमारी पहली खबर। और महाराष्ट्र की बात, जहां पर मुख्यमंत्री कौन होगा इस पर बीजेपी दिवाली के बाद फैसला करेगी। दिवाली के बाद होने वाली बैठक में पार्टी विधायक अपने नेता को चुनेंगे। वहीं सरकार को समर्थन के मुद्दे पर एनसीपी और शिवसेना के बीच आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला आज भी चलता रहा।
महाराष्ट्र में नई सरकार का गठन फिलहाल दिवाली तक टल गया है। मंगलवार को मुंबई में बीजेपी विधायक दल की बैठक होनी थी, जिसमें केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह और बीजेपी नेता जेपी नड्डा को बतौर केंद्रीय पर्यवेक्षक शिरकत करनी थी।
आज नहीं जा रहा हूं और मुझे लगता है कि आ, शायद दीपावली के बाद जाना पड़ेगा।
उधर कांग्रेस ने एनसीपी और शिवसेना के साथ मिलकर प्रदेश में सरकार बनाने की अटकलों को बेतुका करार दिया है, तो बीजेपी को बाहर से समर्थन देने के मुद्दे पर शिवसेना ने एनसीपी की तीखी आलोचना की है। शिवसेना ने कहा है कि एनसीपी अपने नेताओं को बचाने के लिए समर्थन की बात कर रही है, लेकिन एनसीपी ने शिवसेना के आरोपों को खारिज किया है।
हमने महाराष्ट्र के मतदाताओं की भावनाओं का आदर करते हुए स्थिर सरकार महाराष्ट्र में बने, इसलिए बिन शर्त समर्थन देने का ऐलान किया है।
288 सीटों वाली महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में बीजेपी को 122 सीटें मिली हैं। पार्टी को बहुमत के लिए 145 विधायकों की दरकार है। इस बीच बीजेपी में मुख्यमंत्री पद के लिए कई दावेदारों के नाम सामने आ रहे हैं। राजकमल राव, Rajya Sabha TV, मुंबई।
तो असल में इस वक्त बीजेपी के सामने दो बड़े पेच हैं महाराष्ट्र में सरकार बनाने को लेकर। पहला ये है कि किस पार्टी के साथ वो आगे बढ़े, यानी कि किस पार्टी के समर्थन के साथ वो सरकार बनाए, और दूसरा सबसे बड़ा सवाल कि मुख्यमंत्री किसे बनाया जाए। जहां तक समर्थन को लेकर बात है, शिवसेना जिस तरीके के रिश्ते रहे हैं और जिस तरीके की बयानबाजी पिछले कुछ दिनों में हुई है, उससे बहुत मुश्किल लग रहा है कि दोनों एक बार फिर साथ खड़े हों। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने संगठन में बड़ा बदलाव किया है। महाराष्ट्र में पार्टी प्रभारी ओम माथुर को अब उत्तर प्रदेश का प्रभारी बनाया गया है। भूपेंद्र यादव को बिहार की जिम्मेदारी दी गई है। जेपी नड्डा महाराष्ट्र और राजस्थान में पार्टी प्रभारी होंगे। अनिल जैन को हरियाणा का प्रभारी बनाया गया है। राजीव प्रताप रूडी आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु का प्रभार संभालेंगे। इसके अलावा प्रभात झा, जो कि फिलहाल दिल्ली के प्रभारी हैं, वो बने रहेंगे। चुनाव आयोग ने पेड न्यूज के चलन को खत्म करने के लिए इसे चुनावी अपराध बनाने का प्रस्ताव दिया है। कानून मंत्रालय को भेजे प्रस्ताव में आयोग ने कहा कि इससे सभी दलों को चुनाव में बराबरी का मौका मिलेगा। पीटीआई से बातचीत में मुख्य चुनाव आयुक्त वी एस संपत ने कहा कि पेड न्यूज का मसला चिंता का विषय है। संपत का मानना है कि अगर पेड न्यूज को चुनावी अपराध घोषित कर दिया जाता है तो दोषी उम्मीदवार के खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है। और रुकेंगे एक ब्रेक के लिए। ब्रेक के उस पार कुछ और बड़ी खबरें, बने रहिएगा हमारे साथ। ब्रेक के बाद आपका फिर से स्वागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस बार दिवाली का दिन जम्मू और कश्मीर के बाढ़ पीड़ितों के साथ बिताएंगे। प्रधानमंत्री ने इसकी जानकारी ट्वीट करके दी है। पिछले महीने जम्मू कश्मीर में आई बाढ़ ने भारी तबाही मचाई थी, जिसके बाद राहत और पुनर्वास का काम अभी भी कई इलाकों में चल रहा है। जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला ने प्रधानमंत्री के इस कदम का स्वागत किया है।
जम्मू कश्मीर में कुदरती आपदा के महीने भर से ज्यादा वक्त के बाद भी लोग वहां अपनी जिंदगी पटरी पर लाने की कोशिशों में जुटे हैं। इस बीच मंगलवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ऐलान ने उनकी हौसला अफजाई की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया है कि 23 अक्टूबर को दीपावली के दिन श्रीनगर में उन भाइयों बहनों के साथ रहूंगा जो दुर्भाग्यपूर्ण बाढ़ से प्रभावित हुए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जम्मू कश्मीर बाढ़ के बाद अपना जन्मदिन भी सादगी के साथ मनाया था। प्रधानमंत्री के इस ऐलान की कई दलों ने सराहना की है। पीडीपी का कहना है कि ये एक अच्छा कदम है और इससे राहत और पुनर्वास के काम में तेजी आएगी। प्रधानमंत्री ने बाढ़ पीड़ित इलाकों का दौरा कर राज्य के लिए 1000 करोड़ रुपए की मदद का ऐलान किया था। साथ ही राहत और पुनर्वास के लिए जरूरी मदद मुहैया कराने का वादा किया था। जम्मू कश्मीर में आई भीषण बाढ़ में दो सौ चौरासी लोगों की मौत हो गई थी। प्रदेश के करीब 15 लाख लोगों पर प्राकृतिक आपदा का बुरा असर पड़ा है। सार्वजनिक और निजी संपत्तियों को भारी नुकसान पहुंचा है। जम्मू कश्मीर सरकार ने बाढ़ के चलते करीब 1 लाख करोड़ रुपए के नुकसान का अनुमान लगाया है। जाहिर है प्रधानमंत्री के कश्मीर दौरे से वहां के लोगों को काफी हौसला मिलेगा। इसके अलावा प्रदेश में सीमा पर तैनात जवानों और सीमा से सटे इलाके में रहने वाले लोगों का भी हौसला बुलंद होगा। Bureau report, Rajya Sabha TV.
गृह मंत्रालय ने खुफिया एजेंसियों से मिली जानकारी के आधार पर सभी राज्यों को सुरक्षा को लेकर एक एडवाइजरी जारी की है। मुंबई और दिल्ली समेत देश के 10 शहरों को अति संवेदनशील मानते हुए खास अलर्ट जारी किया गया है। एडवाइजरी में इस बात का जिक्र है कि सभी राज्य धार्मिक स्थलों और पूजा स्थलों की सुरक्षा को चाक चौबंद करें, क्योंकि इस तरह की आशंका है कि दिवाली के मौके पर आतंकवादी या फिर असामाजिक तत्व किसी घटना को अंजाम दे सकते हैं।
आतंकी गतिविधियों को हम नकार नहीं सकते हैं, इसलिए किसी भी पॉसिबिलिटी को रूल आउट नहीं किया जा सकता है, इसीलिए इस प्रकार के अलर्ट्स जारी किए जाते हैं।
राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल ने कहा है कि भारत अपने पड़ोसी देशों के साथ अच्छे रिश्ते चाहता है, लेकिन आतंकवाद और राष्ट्रीय सुरक्षा जैसे मुद्दों पर वो कोई समझौता नहीं करेगा।
Thank you, sir, uh, for flagging off conference with a very, I would say, layered and rich exposition on the entire theme.
दिल्ली में म्यूनिख सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए अजीत ने ये बात कही। उन्होंने कहा कि भारत पाकिस्तान के साथ बातचीत के जरिए मुद्दों का हल चाहता है, लेकिन इसके लिए पाकिस्तान को आतंक का रास्ता छोड़ना होगा।
Uh, you covered a really vast array of topics and uh, uh, you know have really set the keynote for.
अजीत ने कहा कि भारत चीन के साथ मजबूत आर्थिक संबंधों की पैरवी भी करता है, लेकिन वो कभी भी अपनी सीमाओं की संप्रभुता से कोई समझौता नहीं करेगा।
Uh, thank you, sir, uh, for.
Uh, we would like to resolve our conflicts with everyone through negotiations, through talks, and the beginning in this direction has been made. And I don't think that there is any problem or any issue that is too big which cannot be resolved through peaceful methods, through negotiations and talks. But at the same time, India would like to have an effective deterrence capability which is credible and which is uh, seen and known by the people, that is, India will ne- cannot be taken for granted.
Delhi के चाणक्यपुरी में राष्ट्रीय पुलिस मेमोरियल बनाया जाएगा। पुलिस स्मृति दिवस के मौके पर केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने इसका ऐलान किया।
परेड करते दिल्ली पुलिस के ये जवान शहीद हुए पुलिसकर्मियों को श्रद्धांजलि दे रहे हैं। इस मौके पर केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह, गृह राज्य मंत्री किरण रिजिजू और दिल्ली पुलिस के कमिश्नर समेत कई आला पुलिस अधिकारियों ने शहादत को सलामी दी। इस मौके पर राजनाथ सिंह ने कहा कि चाणक्यपुरी में राष्ट्रीय पुलिस मेमोरियल का निर्माण का काम इसी महीने से शुरू हो जाएगा।
देश को सुरक्षा प्रदान करने में अपनी जान गंवाई है, शहीद हुए हैं, उन्हीं को प्रतिवर्ष हम लोग 21 अक्टूबर को श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। और यह भी हमारी सरकार ने फैसला किया है कि इसी स्थान पर एक नेशनल पुलिस मेमोरियल बनाया जाएगा और मैं आश्वस्त हूं कि यह नेशनल पुलिस मेमोरियल बनाने का काम इसी महीने में प्रारंभ हो जाएगा।
दूसरे प्रदेशों में पुलिस स्मृति दिवस पर कई कार्यक्रम हुए। इस मौके पर आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री एन चंद्रबाबू नायडू ने प्रदेश के पुलिसकर्मियों के कल्याण के लिए 10 करोड़ का फंड बनाने का ऐलान किया। उधर महाराष्ट्र के राज्यपाल विद्यासागर राव ने मुंबई में पुलिस परेड की सलामी ली। लखनऊ में मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने कहा कि सुरक्षा तंत्र मजबूत बनाने के लिए पुलिसकर्मियों की समस्याएं दूर की जाएंगी।
मुझे पूरा विश्वास है कि आने वाले पर्वों के दौरान भी पुलिसजनों की मुस्तैदी से राज्य में अमन चैन का माहौल कायम रहेगा। इसमें कोई दो राय नहीं कि इतने बड़े पुलिस बल की कुछ समस्याएं भी हैं, जिनका राज्य सरकार तेजी से समाधान करने में लगी हुई है।
21 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को सीआरपीएफ की पेट्रोलिंग टीम ने करीब 16,000 फीट की ऊंचाई पर लद्दाख में चीन की फौज के खिलाफ बेमिसाल साहस दिखाया था। इसमें 10 जवान शहीद हुए थे। उन जवानों की याद में हर साल पुलिस स्मृति दिवस मनाया जाता है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
वस्तु और सेवा कर यानी जीएसटी लागू करने के लिए एक संशोधित संविधान संशोधन विधेयक संसद के शीतकालीन सत्र में पेश किया जाएगा। वित्त मंत्री अरुण जेटली ने इसको लेकर भरोसा ज़ाहिर किया। उन्होंने कहा कि केंद्रीय बिक्री कर चरणबद्ध तरीके से खत्म करने से राज्यों को होने वाले नुकसान की भरपाई की पहली किश्त पर शीतकालीन सत्र में कदम उठाया जाएगा। केंद्र सरकार ने जीएसटी को 1 अप्रैल 2016 से लागू करने का प्रस्ताव किया है और इससे जुड़े मुद्दों को देखने के लिए एक नया वित्त आयोग गठित किया जा सकता है। कोल ब्लॉक की ई नीलामी और अधिग्रहण से जुड़े अध्यादेश को राष्ट्रपति की मंजूरी मिल गई है। केंद्रीय कैबिनेट ने सोमवार को इस पर मुहर लगाई थी। इस बीच कुमार मंगलम बिरला और पूर्व कोयला सचिव पीसी पारेख से जुड़े कोल ब्लॉक आवंटन मामले में सीबीआई ने आज विशेष अदालत में व्यापक संशोधित क्लोजर रिपोर्ट दाखिल की। इसमें जाँच की रिपोर्ट भी शामिल है। इस मामले की सुनवाई अब 10 नवंबर को होगी। इससे पहले सीबीआई ने 28 अगस्त को एक क्लोजर रिपोर्ट दाखिल की थी। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में पिछले एक हफ़्ते में डेंगू के मामलों में बयालीस फ़ीसदी से ज़्यादा की बढ़ोतरी दिखी है। दक्षिणी नगर निगम के रिपोर्ट में 18 अक्टूबर तक दिल्ली में डेंगू के कुल 225 मामले सामने आए। 11 अक्टूबर तक की संख्या एक सौ अट्ठावन थी। उत्तरी दिल्ली में चवालीस, दक्षिणी दिल्ली में नब्बे और पूर्वी दिल्ली में सैंतीस मामले सामने आए, जबकि चौंतीस मामले तीनों नगर निगमों के अधिकार क्षेत्र के बाहर के और 20 मामले पड़ोसी राज्यों के हैं। बिहार से नवनिर्वाचित राज्यसभा सांसद रविंद्र किशोर सिन्हा ने आज पद और गोपनीयता की शपथ ली। उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी ने अपने चैम्बर में उनको शपथ दिलाई। बाईस सितंबर उन्नीस सौ इक्यावन को बक्सर में पैदा हुए सिन्हा लंबे अरसे से सामाजिक और राजनीतिक कार्यों से जुड़े हुए हैं।
मैं रविंद्र किशोर सिन्हा, जो राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित हुआ हूँ, ईश्वर की शपथ लेता हूँ।
इस मौके पर आर के सिन्हा ने कहा कि वो समाज सेवा के लिए राजनीति में आए हैं और बिहार की समस्याओं से जुड़े मुद्दे उठाना उनकी प्राथमिकता में है। बीसीसीआई ने वेस्टइंडीज से सभी द्विपक्षीय सीरीज निलंबित करने का फैसला किया है। क्रिकेट द्वारा बीच में रद्द होने से नाराज़ बीसीसीआई ने वेस्टइंडीज बोर्ड से आर्थिक नुकसान की भरपाई की अब मांग करने की कही है। हैदराबाद में आज बोर्ड की कार्य समिति में आम सहमति से ये फैसले लिए गए और बीसीसीआई वेस्टइंडीज बोर्ड के रवैये के खिलाफ अब आईसीसी में भी शिकायत करेगा।
वेस्टइंडीज खिलाड़ियों के रवैये पर बीसीसीआई ने कड़ा रुख अख्तियार किया है। बीसीसीआई ने वेस्टइंडीज के साथ सभी द्विपक्षीय क्रिकेट दौरे निलंबित कर दिए। निलंबन कब तक जारी रहेगा, इस बारे में कुछ नहीं कहा गया है, लेकिन वेस्टइंडीज के खिलाड़ी आईपीएल में खेलते रहेंगे।
फ्यूचर टूर प्रोग्राम्स को सस्पेंड किया गया है वेस्टइंडीज के साथ। दूसरा जो आर्थिक नुकसान हुआ है उसकी भरपाई के लिए वेस्टइंडीज बोर्ड को बीसीसीआई लिखने वाला है। और तीसरा आईसीसी के साथ वेस्ट इंडीज की कंप्लेंट हम करने जा रहे हैं।
वेस्टइंडीज टीम के बीच में दौरा छोड़ने के बाद बीसीसीआई ने श्रीलंका को भारत में पाँच वनडे खेलने की गुजारिश की थी, जिसके लिए श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड तैयार हो गया है। इसके बदले अगले साल जुलाई अगस्त में भारतीय टीम श्रीलंका का दौरा करेगी। श्रीलंका के खिलाफ पहले वनडे मैच के लिए 15 सदस्यीय टीम इंडिया का ऐलान कर दिया गया है। महेंद्र सिंह धोनी को आराम देते हुए विराट कोहली को कप्तान बनाया गया है। धोनी की जगह रिद्धिमान साहा विकेटकीपर होंगे। इसके अलावा आर अश्विन की टीम में वापसी हुई है और घायल मोहित शर्मा की जगह तेज गेंदबाज वरुण एरोन को जगह मिली है। दो नवंबर से श्रीलंका के साथ होने वाले पाँच वनडे मैच कटक, हैदराबाद, रांची, कोलकाता और अहमदाबाद में खेले जाएँगे। Bureau report, Rajya Sabha TV.
भारतीय पुरुष हॉकी टीम के मुख्य कोच टेरी वॉल्श ने पद से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने भारतीय खेल प्राधिकरण के साथ वेतन विवाद के चलते इस्तीफा दिया। ऑस्ट्रेलिया के 60 साल के वॉल्श ने इस्तीफे में लिखा है कि खेल नौकरशाही के फैसले करने की शैली से तालमेल बिठाने में दिक्कत आ रही है। उनका अनुबंध 2016 रियो ओलंपिक तक था। वॉल्श की अगुवाई में इसी महीने भारतीय पुरुष टीम ने दक्षिण कोरिया में हुए एशियन गेम्स का स्वर्ण पदक जीता था। खेल प्राधिकरण ने वॉल्श का इस्तीफा मंजूर कर लिया है। खेल मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने इस मसले पर भारतीय खेल प्राधिकरण से 24 घंटे के भीतर रिपोर्ट मांगी है।
Immediately instructed my secretary, sports and DG Sai to examine the cause of resignation and asking both of them to submit a report within 24 hours time.
दक्षिण अफ्रीका की एक कोर्ट ने पैरालंपियन ऑस्कर पिस्टोरियस को आज पाँच साल की सजा सुना दी। ब्लेड रनर के नाम से मशहूर पिस्टोरियस को अपनी महिला मित्र रीवा स्टीनकैम्प की गैर इरादतन हत्या का दोषी पाया गया।
Pistorius, please rise.
सजा सुनाए जाने के बाद उन्हें जेल भेज दिया गया। पिस्टोरियस ने पिछले साल वैलेंटाइन डे के दिन अपने घर में घुसपैठिया समझकर अनजाने में गोली चला दी और इस हादसे में स्टीनकैम्प की मौके पर ही मौत हो गई।
Both to society and to the accused. Contravention of section 120, subsection 3B of suspension, the accused. You may be seated, Mr. Pistorius.
दिल्ली से सटे फरीदाबाद के पटाखा बाजार में शाम को आग लग गई। फरीदाबाद के दशहरा मैदान में वो इस हादसे में करीब 200 से ज़्यादा दुकानें जलकर खाक हो गईं। इसमें कुछ लोगों के घायल होने की भी सूचना है। जानकारी के मुताबिक आग पर काबू पा लिया गया। दमकल की करीब 18 गाड़ियों ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पाया। आज धनतेरस पर बाजारों में खासी रौनक दिख रही है। बाजार में सोने चांदी के गहने और सिक्कों की जमकर खरीदारी हुई। बर्तन बाजार में भी लोगों की भारी भीड़ जुटी। धनतेरस पर सोने और चांदी के सामान और बर्तन खरीदने की परंपरा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने धनतेरस पर लोगों को बधाई दी। तो उधर उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी ने भी लोगों को इस मौके पर बधाई दी है। उन्होंने लोगों के जीवन में समृद्धि, शांति और खुशी की कामना की है।
तो खबरों के आज के सफ़र में इतना ही। नमस्कार।